चलिए आप सभी का स्वागत है और गुड इवनिंग टू ऑल। जितने भी दो तीन बच्चे रेगुलरली वीडियो देख रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी बात है, और जो लोग बाकी के बच्चे जो नहीं देख रहे हैं तो वो किसी ना किसी चैनल पे जो है सब्जेक्ट से रिलेटेड वीडियो देखते रहें ताकि लॉकडाउन पीरियड में उनकी पढ़ाई का नुकसान ना हो। ठीक है, चलिए तो आज हम शुरुआत करते हैं। कल हमने दो डायोड्स के बारे में पढ़ लिया था, वेरेक्टर diode और लाइट एमिटिंग डायोड्स के बारे में। तो आज इस video me हम लोग जानेंगे, आज हम स्टार्ट करते हैं zener diode के बारे में। zener diode क्या होता है, ठीक है। तो देखिए जितने भी डायोड्स हैं इनके बारे में आप लोग एक बात याद रखें कि इनके सिंबल्स जो हैं, सिंबल्स ज़रूर आप लोग इनके अच्छे से याद रखें, क्योंकि सिंबल्स जो हैं वह एग्ज़ाम में अधिकतर पूछे जाते हैं। सिंबल दे दिया जाता है और आपसे पूछा जाता है कि आप बताएं ये किस diode का सिंबल है। ठीक है, तो ये काफ़ी एक कॉमन क्वेश्चन है जो जनरली कंपटीशन एग्ज़ाम हो चाहे आपका जो ट्रेनिंग के दौरान का एग्ज़ाम हो, आपके मेन एग्ज़ाम हो, उसमें ये क्वेश्चन अधिकतर आता रहता है। तो आप ये चीज़ें ज़रूर याद रखें। इसके साथ साथ आप डिवाइस के बारे में जब पढ़ते हैं तो आप उसके उपयोग याद रख सकते हैं कि इसका उपयोग कहाँ पर होता है। ये कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आ, हमेशा एक आध साल में छोड़ करके हमेशा क्वेश्चन आते ही रहते हैं। ठीक है, या जैसे मान लीजिए इस साल अगर zener diode के बारे में पूछा गया था तो अब अगले साल जो है हो सकता है वेरेक्टर diode के बारे में उसके एप्लीकेशंस पूछें। तो इस तरह से जो है क्वेश्चन जो हैं वो पूछे जाते हैं। तो अभी बीच में मैं आपके लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी सोल्व करवा दूंगा कुछ, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए और हमारा रिवीजन भी हो जाए। ठीक है, तो देखिए zener diode जो होता है, zener diode जो है रिवर्स बायस पे काम करता है। रिवर्स बायसिंग हमने देखा था, जैसे मान लीजिए हमने ये कैरेक्टरिस्टिक कर्व जब बनाया था, है ना, ये कैरेक्टरिस्टिक कर्व हमने बनाया था diode के लिए, तब हमने देखा था कि diode में जब हम इसे रिवर्स बायस कर देते हैं, diode को यदि हम रिवर्स बायस कर देते हैं, रिवर्स बायस करने का मतलब हुआ कि उसमें जो पी साइड है, पी साइड को नेगेटिव से और एन साइड को पॉजिटिव से कर दिया, ठीक है। तो ये जो है डेली मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूँ, तो आप रिवर्स बायसिंग तो आपको अच्छी तरह से याद हो जाना चाहिए कि रिवर्स बायसिंग में कनेक्शन किस तरह से होते हैं, ठीक है। तो देखिए ये diode को हमने रिवर्स बायस किया है, तो रिवर्स बायसिंग में हमने देखा था कि एक सर्टेन वोल्टेज तक, यहाँ तक मान लीजिए एक सर्टेन वोल्टेज तक जब रिवर्स बायस में ये वोल्टेज को हम लोग बढ़ाते हैं तो करेंट का मान बिल्कुल एक कांस्टेंट रहता है, ठीक है। बहुत ही अल्प मात्रा में इसमें से रिवर्स करंट फ्लो होती है। diode जो है, इस diode में से बहुत ही अल्प मात्रा में रिवर्स करंट यहाँ पर फ्लो होती है, ठीक है। बहुत ही अल्प मात्रा में एक रिवर्स करंट फ्लो होती है, ठीक। लेकिन क्या होता है कि जब ये यहाँ पर एक ब्रेकडाउन पॉइंट पहुँचता है, है ना, जब ये diode यहाँ पर इसका वोल्टेज, रिवर्स वोल्टेज हम लोग जब ब्रेकडाउन पॉइंट तक बढ़ा देते हैं तो यहाँ पर वोल्टेज जो है, ये करंट की वैल्यू जो है इस diode में अचानक बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। और इसके बाद यदि आप वोल्टेज बढ़ाते जाएं, ठीक है, तो ये diode जो है इस वोल्टेज को कांस्टेंट रखता है, ठीक है, एक लिमिट में कांस्टेंट रखता है। या हम दूसरे शब्दों में समझ सकते हैं कि यदि इतनी वैल्यू ये यहाँ से लेकर के, इस करंट से लेकर के यदि यहाँ तक, अब यदि मान लीजिए इसका हम करंट बढ़ाएं, करंट हम थोड़ा सा भी बढ़ाते हैं, करंट की वैल्यू जो है वह आलमोस्ट जो है वह फुल जो रेटेड करंट होती है इसकी रिवर्स करंट उतनी बढ़ जाती है और इसके बाद जो है करंट की वैल्यू बढ़ाना संभव नहीं हो पाता, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये जो पॉइंट था, मान लीजिए उदाहरण के तौर पर ये सिक्स वोल्ट है, तो ये जो diode है सिक्स वोल्ट के बाद क्या होगा, इसमें अचानक से ब्रेकडाउन होगा और ब्रेकडाउन होने के बाद इसका करंट जो है एकदम से मैक्सिमम वैल्यू को प्राप्त कर लेगा, ठीक है। उसके बाद में यदि करंट में कोई परिवर्तन होता है थोड़ा बहुत, यदि आप देख रहे हैं ये से यदि मान लीजिए इसमें थोड़ा बहुत भी परिवर्तन हो तो ये कर्व आपको ऑलमोस्ट वर्टिकल नज़र आ रहा होगा, है ना, ऑलमोस्ट वर्टिकल नज़र आ रहा होगा, एकदम खड़ा हुआ आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। इसमें जो ढलान है वो बहुत ही कम है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ये जब zener, ये जो ब्रेकडाउन हो जाता है, ब्रेकडाउन के बाद इस डिवाइस में से करंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, लेकिन जो वोल्टेज है वोल्टेज कांस्टेंट बना रहता है, ठीक है। तो इस तरह के जो diode हैं, इस तरह के diode का यूज़ हम लोग कर सकते हैं वोल्टेज रेगुलेशन के लिए। वोल्टेज रेगुलेशन के लिए इस तरह के diode का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है।
और ये जो वोल्टेज अब हम लोगों ने यहाँ देखा ब्रेकडाउन वोल्टेज जिसे हम कहते थे, अब देखिए जब zener diode की हम बात करेंगे तो zener diode के लिए ये जो ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है इसी को हम लोग zener वोल्टेज कहते हैं, इसे हम लोग zener वोल्टेज कहते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान रखें, जब हम लोग zener diode लेने जाते हैं तो हमें दुकानदार को यही zener वोल्टेज बताना पड़ता है कि कितने वोल्ट का zener diode आपको लाना है, जैसे कि 12 वोल्ट या 18 वोल्ट। तो zener diode जनरली जो 6 वोल्ट से लेकर के और 200 वोल्ट तक मार्केट में zener diode अवेलेबल होते हैं, ठीक है। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखें। काफ़ी सस्ता एक तरह का ये आपको वोल्टेज रेगुलेटर होता है, इसकी हालांकि वाटेज रेटिंग बहुत कम होती है, ठीक है, लेकिन फिर भी जो है इलेक्ट्रॉनिक्स के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा एक डिवाइस है जिसका यूज़ आप वोल्टेज रेगुलेटर के रूप में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सिद्धांत इसका केवल इतना ही है, आप लोग यहाँ से ध्यान रखें कि जो zener ब्रेकडाउन जब होता है किसी diode में तो उसके बाद इसके वोल्टेज जो है वह कांस्टेंट बना रहता है और करंट का मान जो है इसका रेपिडली बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये आप पॉइंट याद रख सकते हैं। चलिए इसका सिंबल बता देते हैं क्योंकि सिंबल काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। तो देखिए zener diode का जो सिंबल है, zener diode का सिंबल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि एक इस तरह की हम लोग जो जो सिंपल हम लोग diode बनाते हैं, आप सिंपल diode बना लीजिए और इस diode में जैसे हम लोग जेड चिन्ह बनाते हैं ना, यहाँ पर इस तरह से आप इसके आगे इसके आगे केवल आपको यहाँ पर जेड बना देना है, ठीक है। उल्टा जे जो जेड है ये जेड आपको यहाँ पर बना देना है, ठीक है। तो ये जो सिंबल है ये हो जाएगा zener diode, ठीक है। तो ये हो जाता है zener diode. तो zener diode में बाकी सारी चीज़ें आप यदि जैसे theory वगैरह तो खैर आपके सिलेबस में है नहीं, लेकिन जैसे आप यदि theory एग्ज़ाम वगैरह भी देते हैं जब, तो हम लोग लिख सकते हैं कि zener diode एक ऐसा diode है जिसमें दो टर्मिनल होते हैं, इसका यूज़ वोल्टेज रेगुलेशन के लिए किया जाता है, है ना। अच्छा, इसमें यहाँ एक विशेष बात और होती है जो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए zener diode में हम लोग बहुत ज़्यादा डोपिंग करते हैं, ठीक है। डोपिंग क्यों करते हैं हम लोग? ताकि जो डिप्लेशन रीजन है, जो डिप्लेशन रीजन हम लोग बनाते हैं यहाँ पर diode में, जो डिप्लेशन रीजन हम लोगों ने क्रिएट किया होता है, ठीक है, ये बीच वाला जो पोर्शन है ये कहलाता है डिप्लेशन रीजन, है ना। ये diode में बीच वाला जो पोर्शन होता है ये कहलाता है डिप्लेशन रीजन। इसके दोनों तरफ होल्स और इसके दोनों तरफ केवल आयन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन और होल्स की यहाँ पर कमी होती है। एक तरफ धन आयन होते हैं और एक तरफ ऋण आयन होते हैं, यहाँ पर कोई भी आवेश नहीं होता दोनों तरफ, इसीलिए इसे हम लोग बोलते हैं डिप्लेशन रीजन, है ना। तो यहाँ पर देखिए हम लोग क्या करते हैं कि चूँकि जो डिप्लेशन रीजन का मान हमें zener diode में कम रखना होता है, ताकि अगर जो जैसे जो रिवर्स बायस में जब हम लोग इसे करेंगे तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए छः वोल्ट या बारह वोल्ट पे हमें मान लीजिए यहाँ पर इसको वोल्टेज रेगुलेटर बनाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एकदम शार्प आपको जो है ग्राफ चाहिए, ठीक है। यदि आप डोपिंग कम करेंगे तो क्या होगा, ये ग्राफ थोड़ा सा यहाँ पर जो है इसमें स्लोप रहेगा, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसमें डोपिंग बहुत ज़्यादा करते हैं। तो डोपिंग ज़्यादा करने से क्या होगा, डोपिंग ज़्यादा करने से हम इसका zener वोल्टेज जो है वह कंट्रोल करते हैं और ये जो रीजन है इसकी लंबाई कम हो जाती है, ठीक है, इसकी लंबाई जो है वह कम हो जाती है, ठीक। तो देखिए मैं आपको इसके जो अंदर की जो स्टोरी होती है कि इसकी जो लंबाई कम क्यों होगी, वह यहाँ पर मैं इसलिए नहीं बताना चाहता हूँ कि आप जो है कंफ्यूज ना हो जाए, क्योंकि आपके सिलेबस में इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं नहीं, है ना। तो केवल आपको मैं इतनी जानकारी बता रहा हूँ जो आपको, जो आपसे सिलेबस से रिलेटेड है और जिसको आपसे प्रैक्टिकल करने में आसानी हो, ठीक है। केवल उतनी ही मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। लेकिन चलिए ठीक है, फिर भी मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा एक हिंट दे देता हूँ कि किस तरह से डिप्लेशन रीजन कम हो जाती है, ठीक है। देखिए क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा इम्प्योरिटीज़ मिला देंगे, यदि ये वाला क्षेत्र जो है इसमें बहुत ज़्यादा इम्प्योरिटीज़ होगी तो क्या होगा कि केवल जो ये जो रकील दिख रही है आपको, जिसे हम लोग यहाँ पर पी एन जंक्शन बोलते हैं, है ना, ये जो पी एन जंक्शन है इसके पास ही इतने ज़्यादा होल्स और इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल होंगे, एक तरफ होल्स और एक तरफ इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल होंगे कि ये केवल यहीं पे जो इसका नज़दीकी एरिया है, चलिए कलर चेंज कर लेते हैं, इसका जो पास वाला एरिया होता है, इतना जो एरिया है, केवल इतने से एरिया में ही इतने ज़्यादा होल्स इलेक्ट्रॉन शुरुआत में ही मौजूद होंगे कि जो भी आयंस बनेंगे वो केवल यहीं तक बनेंगे, है ना, केवल यहीं तक बनेंगे। और इसके बाद जो पोटेंशियल बैरियर है उसका मान इतना सफिशिएंट हो जाएगा कि वो यहाँ से होल्स को इस एन टाइप एन तरफ जाने ही नहीं देगा और होल्स और जो इलेक्ट्रॉन्स है उनमें रिकॉम्बिनेशन या पुनर्मिलन नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के जो डिप्लेशन रीजन है उसकी विड्थ कम हो जाएगी, है ना। तो इस तरह से जो डिप्लेशन रीजन है उसकी विड्थ को हम लोग कम कर सकते हैं और डिप्लेशन रीजन को कम करके हम लोग यहाँ पर ये जो zener वोल्टेज है इसको कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बातें आप लोग ध्यान रखें। तो आपको इसमें जो मेन पॉइंट्स याद रखने हैं वह है कि इस zener diode का आपको यूज़ कहाँ करना है। तो इसका यूज़ मैंने बताया, ये वोल्टेज रेगुलेटर की तरह यूज़ किया जाता है, वोल्टेज रेगुलेटर की तरह यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसका दूसरा पॉइंट आप लोग याद रखें कि यह हमेशा रिवर्स बायस में यूज़ किया जाता है, ये रिवर्स बायस में यूज़ किया जाता है, ठीक है। रिवर्स बायस में यूज़ किया जाता है यानी कि जैसे मान लीजिए ये diode है, है ना, ये हमारा zener diode है यदि मान लीजिए, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, इस रिवर्स बायस करने के लिए पी टाइप को नेगेटिव से और एन टाइप को पॉजिटिव से जोड़ेंगे। तो इस तरह से ये हमेशा रिवर्स बायस में यूज़ किया जाता है, ठीक है। आगे चल के मैं अब आपको जो जैसे रेक्टिफायर पूरे होते हैं तो प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा किस तरह से zener का यूज़ करते हैं, वहाँ पर हम रेगुलेटर के रूप में zener diode का भी यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये zener diode के बारे में कुछ बातें थी जो आपको ध्यान रखना है। इसका सिंबल आप लोग याद रख सकते हैं, ये सिंबल जो है यह एग्जाम में पूछा जाएगा, इसे आप लोग ध्यान रखें, ठीक है। इसमें डोपिंग का मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। देखिए डोपिंग परिभाषा, डोपिंग का मतलब होता है कि जो हम इसमें अशुद्धि मिलाते हैं, किसी शुद्ध अर्धचालक मटेरियल में जब हम अशुद्धि मिलाते हैं तो यह अशुद्धि मिलाने की क्रिया को हम लोग डोपिंग बोलते हैं, ठीक है। अशुद्धि मिलाने की प्रक्रिया को हम लोग डोपिंग बोलते हैं। और जो इस तरह से नया अशुद्ध मटेरियल मिलता है, अशुद्ध अर्धचालक मटेरियल मिलता है, ठीक है, तो उस अशुद्ध अर्धचालक मटेरियल को हम लोग जो है उसे एक्सट्रिंसिक मटेरियल बोलते हैं, ठीक है। शुरू में मैंने बताया है एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक अर्धचालक मटेरियल। तो ध्यान रखें आप कि जब हम शुद्ध अर्धचालक मटेरियल में जब अशुद्धि मिलाते हैं तो वह प्रक्रिया कहलाती है डोपिंग, ठीक है। तो यह शुरुआत में मैंने आपको बताना थोड़ा सा ध्यान नहीं रहा था, तो इसीलिए मैंने अभी आपको बीच में बता दिया। तो ये zener diode, चलिए हम अगला टॉपिक देखते हैं। चलिए अगला टॉपिक देखने से पहले एक बार मैं आपको बता दूं कि zener diode एक्चुअल में दिखता कैसा है, ठीक है। तो ये देखिए जो स्क्रीन पर आपको डिवाइस नज़र आ रही है, ये जो डिवाइस है इसे हम लोग zener diode बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये एक डिवाइस आपको नज़र आ रही है, ये diode है, इसे हम zener diode बोलते हैं। और ये zener diode में आपको यहाँ पर एक ब्लैक कलर की पट्टी नज़र आ रही होगी, है ना, एक बैंड नज़र आ रहा होगा ब्लैक कलर का। तो ये बैंड बताता है कि ये जो diode है इसका जो बैंड वाला सिरा है, यानी कि ये वाला जो टर्मिनल है, ये इसका के एनोड है, यानी कि धनात्मक प्लेट है, ठीक है, धना धनात्मक टर्मिनल है, ठीक है। जैसा कि उदाहरण के तौर पर यदि मैं यहाँ पर diode बनाऊँ तो ये diode को किस तरह से होगा, ये diode ये इस तरह से यहाँ पर ये zener diode प्लेस किया गया है, ठीक है। तो आप लोग देखें, जब इसे हमें बैटरी से कनेक्ट करना होगा तो बैटरी से हम इसे का रिवर्स बायस में हम इसे यूज़ करते हैं। तो रिवर्स बायस में यूज़ करने के लिए ये जो नेगेटिव वाला है के ये जो सॉरी ये मैंने यहाँ पर गलत लिख दिया है, ये एनोड नहीं है, ये कैथोड है, है ना। इसे मैं यहाँ पर मिटा दूँ, थोड़ा दो मिनट लगेंगे। चलिए, तो ये वाला जो आप टर्मिनल देख रहे हैं यह होता है कैथोड, ये होता है कैथोड, ठीक है। और यहाँ वाला जो टर्मिनल है ये होता है एनोड, ये धनात्मक प्लेट होती है, ठीक है। अब जैसे देखिए आप ये मैंने आपको बताया था कि zener को हमेशा रिवर्स में यूज़ करते हैं, यानी कि जो ये नेगेटिव टर्मिनल है इसको हम बैटरी के पॉजिटिव से लगाएंगे, है ना। और यहाँ पर जो के ये वाला टर्मिनल है पी वाला, ये पी साइड जो है इसको हम बैटरी के नेगेटिव से जोड़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो एक्चुअल डिवाइस आपको दिख रही है यहाँ पर, अगर इसे बैटरी से जोड़ना होगा तब क्या करना पड़ेगा हमें, तब इसे हमें यहाँ पर जो है बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल जोड़ना पड़ेगा, है ना। और ये जो एनोड है इससे बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल जोड़ना पड़ेगा। तब ये डिवाइस जो है इसके अक्रॉस जो भी वोल्टेज होगा, मान लीजिए किसी भी सर्किट में लगाते हैं हम इसे, तो ये वोल्टेज को कांस्टेंट बना करके रखती है, ठीक है। तो ये जो है आप बातें ध्यान में रखें। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि photo diode क्या होता है, ठीक है। photo diode, देखिए photo diode जस्ट एलईडी का विपरीत होता है। जैसे हमने एलईडी में देखा था कि एलईडी क्या कर रहा था, एलईडी को हमने जैसे ही फॉरवर्ड बायस किया था तो फॉरवर्ड बायस करने पर ये एलईडी में से प्रकाश उत्सर्जित होता है, है ना। यहाँ से हमें अलग-अलग कलर की रोशनी दिखाई देती है, रेड, ग्रीन, है ना, और येलो, इस तरह की अलग-अलग हमें इसमें से रोशनी नज़र आती है, है ना। ये जब एलईडी को हम लोग फॉरवर्ड बायस करते हैं और फॉरवर्ड बायस करने पर इसमें से कलर नज़र आता है, और वह कलर किस पे डिपेंड करता है, इस एलईडी का जो मटेरियल होता है उस मटेरियल पर डिपेंड करता है, है ना। तो यह बातें जो है आपको पिछले क्लास में, पिछले जो लेक्चर था उसमें मैंने बता चुका था। तो देखिए जो photo diode होता है, photo diode जस्ट इसका विपरीत होता है। photo diode को हम लोग क्या करते हैं कि देखिए photo diode को आपको याद रखना है तो आप उसको जस्ट एलईडी का विपरीत मान के चलिए, है ना। तो देखिए जो जहाँ हमने एलईडी को यहाँ पर हमने क्या किया हुआ है, फॉरवर्ड बायस किया हुआ है, ये दिख रहा है आपको फॉरवर्ड बायस। फॉरवर्ड बायस का मतलब आप लोग समझ चुके हैं, है ना। फॉरवर्ड बायस का मतलब आप लोग समझ चुके हैं, कमेंट करके बताएं फॉरवर्ड बायस जो है उसमें बैटरी के कौन से टर्मिनल को diode के किस टर्मिनल से जोड़ा जाता है, थोड़ा सा आप लिख करके बताएं। चलिए चलिए तो हम लोग देखते हैं कि देखिए जिस तरह से ये एलईडी को हमने फॉरवर्ड बायस किया हुआ है, तो जैसा मैंने बताया कि आप लोग जो है एलईडी और photo diode दोनों को एक दूसरे का विपरीत समझें। देखिए photo diode को हम लोग क्या करेंगे कि photo diode को हम लोग नेगेटिव बायस करेंगे, रिवर्स बायस करेंगे, है ना। तो रिवर रिवर्स बायस करने के लिए आप लोग क्या करेंगे, इस diode को यहाँ पर नेगेटिव प्लेट और पॉजिटिव प्लेट जैसा मैंने रिवर्स बायस के लिए बताया उस तरह से लगा देंगे, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, ये जो photo diode होता है, photo diode की आप एक चीज़ और याद रख सकते हैं कि photo diode में देखिए हमने यहाँ रिवर्स बायस लगाया हुआ है, तो रिवर्स बायस में तो इसमें बहुत अल्प करंट बहेगी, है ना। रिवर्स बायस में इसमें से बहुत ही अल्प करंट बहेगी, है ना, बहुत ही सूक्ष्म करंट बहेगी। लेकिन देखिए क्या होता है कि चूँकि ये रिवर्स बायस है और अब जैसे ही इस पर लाइट डाली जाती है, है ना, जैसे कोई भी प्रकाश सोर्स है, यदि इस पर लाइट जो है वह इसमें हम लोग ज़्यादा इंटेंसिटी की लाइट यदि इसमें डालते हैं तो क्या होता है, इसमें जो करंट है उस करंट का मान बढ़ जाता है। यहाँ पर ये जो करंट है इस करंट का मान यहाँ पर बढ़ जाएगा, है ना, ठीक है। और वह किस पर डिपेंड करता है, लाइट की इंटेंसिटी के कारण। ये करंट क्यों बढ़ जाती है, क्योंकि देखिए जो इसमें डिप्लेशन रीजन है, डिप्लेशन रीजन में और डिप्लेशन रीजन के अलावा बाहर के पी और एन टाइप के जो मटेरियल है वहाँ पर जैसे ही जब ये प्रकाश पड़ता है तो प्रकाश के पड़ने से क्या होता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वह एनर्जी गेन करके कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं, और जब वह कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं तो वह इस diode के अक्रॉस मूव करने लगते हैं। यही कारण है कि जैसे ही इस photo diode पर लाइट डाली जाती है तो इसके अंदर जो है करंट का फ्लो होने लगता है। लेकिन ये करंट किस डायरेक्शन में फ्लो होती है, ये रिवर्स करंट में, रिवर्स डायरेक्शन में, यानी कि एन टर्मिनल से पी टर्मिनल की ओर फ्लो होती है, ठीक है। अब देखिए इस diode में आप लोग एक बात और ध्यान में रखें कि जैसा मैंने आपको बताया था कि एलईडी बनाने के लिए भी हमको एक विशेष प्रकार का अलग जो मटेरियल यूज़ करना पड़ता है। यहाँ पर जो साधारण जर्मेनियम और सिलिकॉन जो अर्धचालक होते हैं उनका यूज़ करके हम एलईडी नहीं बना सकते। उसी तरह से जो photo diode है, photo diode बनाने के लिए भी हमें कैडमियम सल्फाइड का यूज़ करना पड़ता है, है ना। कैडमियम कैडमियम सल्फाइड। ठीक है, तो ये जो photo diode बना हुआ है इसका ध्यान रखें आप लोग कि ये जर्मेनियम या सिलिकॉन से नहीं, जब बल्कि ये कैडमियम और सल्फाइड को मिला करके बनाया गया है। ठीक है, तो ये बातें आप लोग ध्यान रखें, ये पूछा जा सकता है आपसे ऑब्जेक्टिव में। ठीक है, इसके अलावा देखिए आप यहाँ पर एक और बात आप लोगों ने नोटिस की होगी शायद, चलिए पहले इसे क्लियर कर देते हैं, अगले डायग्राम में बना करके आपको बताते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर जो ये एक photo diode बनाया है ना, तो इस photo diode में आप लोग देख रहे होंगे कि जो मैंने सिंबल बनाया था उसमें जो तीर हैं वह diode की तरफ दिखाए थे। तो ये जो होता है ये किसका सिंबल है, यह होता है photo diode का सिंबल, है ना। वहीं एलईडी के डायग्राम में मैंने बताया था कि एलईडी में क्या होता है, एलईडी को जैसे ही हम लोग फॉरवर्ड बायस करते हैं तो इसमें से करंट जो है बाहर, जो प्रकाश है वो बाहर की तरफ निकलता है, ठीक है, मतलब ये प्रकाशित हो जाता है। और photo diode में क्या होता है कि photo diode में जैसे ही लाइट पड़ती है तो इसमें से करंट जो है वह फ्लो होने लगती है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और याद रखें आप कि जैसे मान लीजिए जब इस पर लाइट, हम लोगों ने इस पर लाइट नहीं इंसिडेंट हो रही है या हमने इस पर कोई लाइट सोर्स नहीं लगाया है, है ना, तो उस समय जो करंट इस पर फ्लो होती है, क्योंकि ये लीकेज करंट इसमें से फ्लो होगी, बहुत ही कम मात्रा में इसमें करंट फ्लो होगी रिवर्स कंडीशन में, है ना, लीकेज करंट फ्लो होगी। तो उस लीकेज करंट का जो भी मान होता है उस लीकेज करंट को photo diode के लिए हम लोग क्या बोलते हैं, डार्क करंट। ये परिभाषा जो है आप लोग थोड़ा सा याद रखें, ये आपके सिलेबस में हालांकि परिभाषा नहीं है, लेकिन अब मुझे यहाँ पर याद आ गया तो मैंने आपको बता दिया। इसे हम लोग बोलते हैं डार्क करंट, ठीक है। और इसी तरह से रिवर्स बायस कंडीशन में जिस diode का, photo diode का जो रेजिस्टेंस होता है वह कहलाता है डार्क रेजिस्टेंस, डार्क रेजिस्टेंस, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग याद रख सकते हैं। अब चलिए मैं यहाँ पर आपको photo diode दिखाता हूँ एक, कि फिज़िकली जो photo diode होता है वह किस तरह से नज़र आता है। फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे कि photo diode के आखिर फंक्शन क्या होते हैं, photo diode के कार्य क्या होते हैं, ठीक है।
तो ये देखिए आप लोग, ये एक फिजिकली आपको photo diode दिख रहा है। जब आप मार्केट से कोई photo diode ख़रीद के लाएंगे तो इस तरह से आपको photo diode जो है मार्केट में मिलेगा, ठीक है। तो इस photo diode में देखिए आपको ये, ये नीले कलर की यहाँ पर विंडो दिखाई दे रही है, है ना, ये एक नीले कलर की आपको विंडो दिखाई दे रही होगी। तो ये जो नीले कलर की विंडो है ये एक्चुअली ग्लास है, एक ट्रांसपेरेंट ग्लास है ना, पारदर्शी, ट्रांसपेरेंट या पारदर्शी, ठीक है, पारदर्शी ग्लास होता है, है ना। इसे क्यों बनाया जाता है? ताकि यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, इस पर लाइट को इसमें इंसिडेंट करते हैं, और जैसे ही लाइट को इस पर पड़ती है तो इसमें क्या होगा, एन जो कैथोड है, कैथोड से एनोड की ओर करंट फ्लो होने लगेगी। देखिए यहाँ पर एनोड कैथोड, कैथोड की पहचान किस तरह से की जाती है, तो देखिए इसमें क्या होता है, जो मेटल केस होता है ना, इसकी मेटल की जो बॉडी आपको नज़र आ रही है, जो ये diode है इसको मेटल की बॉडी में बनाया जाता है, है ना। तो ये जो मेटल की बॉडी है इसके ऊपर यहाँ पर देखिए आपको एक यहाँ पर एक एक्स्ट्रा आपको यहाँ पर स्ट्रिप निकलते हुए दिखेगी। तो जिस टर्मिनल के सामने ये स्ट्रिप आपको निकलते हुए दिखती है वह होता है कैथोड, ठीक है। और जो बाकी दूसरा टर्मिनल है इसे हम आसानी से पहचान सकते हैं, ये होता है एनोड, है ना, क्योंकि जो शेष एक ही टर्मिनल बचा है। तो इस तरह से जो है इसका फिजिकली बनाया जाता है, इसे मेटल केस में बनाया जाता है ताकि अंदर जो है केवल जो स्पेसिफाइड एरिया है वहीं से प्रकाश पड़े और बाकी जो जगहों से इसमें प्रकाश ना पड़े, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हैं photo diode की वास्तविक इमेज देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए अब इसकी वर्किंग बताते हैं आपको कि photo diode की जो वर्किंग है, photo diode की वर्किंग किस तरह की होती है, ठीक है। तो देखिए photo diode का यूज़ जो है, वर्किंग तो मैं बता चुका हूँ, photo diode के हम लोग यूज़ देखते हैं कि आखिर photo diode का हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए photo diode जो होता है, photo diode का यूज़ आप लोग अलार्म सर्किट में कर सकते हैं, है ना, जैसे थेफ्ट अलार्म वगैरह होते हैं या डोर पे अलार्म के रूप में आप लोग यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, एक तरफ यदि मान लीजिए इसमें यहाँ एक तरह यहाँ एक तरफ से यहाँ पर हमने ये लाइट सोर्स को इस प्लेस कर दिया है, है ना, ये एक टॉर्च लगा दी हमने, और इस टॉर्च के दूसरी तरफ हमने यहाँ पर मान लीजिए photo diode को प्लेस कर दिया, यहाँ हमने photo diode को प्लेस कर दिया है ना, और photo diode से जुड़ा हुआ हमने कोई स्पीकर लगाया है, है ना, photo diode से जुड़ा हुआ ये स्पीकर लगा दिया, ठीक है। यहाँ हम एक बैटरी जोड़ देते हैं, देखिए ये एक बहुत ही सिंपल सा सर्किट है जो मैं केवल आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ, क्योंकि वास्तविकता में बनाने के लिए हमें इसमें बहुत सारे कंपोनेंट की और भी आवश्यकता पड़ती है। तो देखिए क्या होता है, जैसे ही ये टॉर्च से, टॉर्च है, है ना, अब क्या होगा कि नॉर्मल यदि मान लीजिए यहाँ पर कोई पर्सन वगैरह यदि यहाँ बीच में नहीं आता है ना यहाँ पर, तो इसमें क्या होगा, यहाँ पर जो है लाइट जो है इस पर इंसिडेंट होती रहती है, लाइट इस पर पड़ती रहती है, है ना। तो क्या होगा, यहाँ से एक ट्यून जो है वह बजती रहेगी, है ना, इसमें से एक ट्यून जो है वह बजती रहेगी। बहुत ही जो, जो भी आपका जैसे कंट्रोल रूम वगैरह जो भी आपने बनाया हुआ है, उस कंट्रोल रूम में आप इस स्पीकर को प्लेस कर देंगे, ठीक है। स्पीकर जो आपको कंट्रोल रूम में रहेगा, तो इसमें से आपको बहुत ही स्मॉल अमाउंट में ट्यून सुनाती रहेगी, है ना। और जैसे ही इसमें मान लीजिए कोई व्यक्ति या कोई कार यहाँ से गुजरती है, ठीक है, कोई कार यदि या कोई व्यक्ति इस प्रकाश को ब्लॉक कर देता है, तब ऐसी कंडीशन में क्या होगा, ऐसी कंडीशन में ये जो लाइट है अब इस photo diode पर नहीं पड़ेगा, और photo diode पर नहीं पड़ेगा तो इस अवस्था में ये जो ट्यून है ये अब यहाँ से आना बंद हो जाएगी, है ना, क्योंकि चूँकि इसमें लाइट नहीं पड़ रहा है, प्रकाश जो है photo diode पे इंसिडेंट नहीं हो रहा है, तो इस कारण से यहाँ पर जो रिवर्स, यहाँ पर जो करंट फ्लो हो रही थी, ये जो करंट इसमें रिवर्स करंट फ्लो हो रही थी यहाँ पर, वो रिवर्स करंट यहाँ पर फ्लो होना बंद हो जाएगी, है ना, क्योंकि इस पर कोई लाइट नहीं पड़ रही है। तो इस तरह से हम समझ जाएंगे कि जो वहाँ पर जो भी एक्टिविटीज़ जिसके खिलाफ आप अगेंस्ट अलार्म का यूज़ करना चाहते हैं तो वह आपको यहाँ पर इन्फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से एक मैंने आपको आइडिया के लिए बता दिया, एक्चुअल सर्किट थोड़े अलग हो सकते हैं लेकिन एक आइडिया आपको यहाँ पर लग सकता है, ठीक है। मेरा उद्देश्य केवल आपको समझाने का था, तो ये आपको समझ में ज़रूर आ गया होगा। तो चलिए हम लोग अब देखते हैं, थोड़ा इसे पेज को क्लियर कर लेते हैं, फिर इसका नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए नेक्स्ट आप लोग इसका यूज़ कर सकते हैं, जो photo diode होता है, photo diode का यूज़ हम लोग काउंटर सर्किट के रूप में यूज़ कर सकते हैं, है ना। ठीक है, काउंटर के रूप में कैसे यूज़ कर सकते हैं हम लोग कि मान लीजिए जैसे एक तरफ हमने यहाँ पर लाइट सोर्स लगाया, है ना, और दूसरी तरफ ये photo diode हमारा यहाँ पर प्लेस है। इसके इस तरफ जो भी सर्किट है आपका काउंटर के लिए, है ना, जिसमें कि वन टू इत्यादि जो है काउंट कर सकता है, है ना। अब देखिए क्या होता है, यहाँ पर लगातार एक इसमें प्रकाश जो है वह इंसिडेंट होता रहता है, है ना। अब जैसे ही मान लीजिए इसके बीच में कोई डिवाइस आती है, कोई जैसे मान लीजिए ये हो सकता है कि कन्वेयर बेल्ट हो, है ना, कन्वेयर बेल्ट जैसे मान लीजिए जिसमें कि बहुत सारे यहाँ पर बॉक्सेस जो हैं वह रखे हुए हैं, है ना। ये कन्वेयर बेल्ट है और इसमें से बहुत सारे बॉक्स जो हैं रखे हुए हैं। ये कोई मैन्युफैक्चरिंग जो कंपनी होती है उनके बेल्ट चल रहे हैं ना। मान लीजिए यहाँ पर हम ये कोका कोला का प्रोडक्शन हो रहा है और आपको उसको काउंट करना है कि कितनी बॉटल्स जो हैं वह अभी तक निकल चुकी हैं, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे ही यहाँ पर लाइट पड़ेगी, लाइट पड़ेगी तो क्या होगा, ये जो यहाँ पर करंट थी वो ब्लॉक हो जाएगी। वो करंट जैसे ही ब्लॉक होगी तो क्या होगा, यहाँ पर काउंटिंग जो है वह वन से इंक्रीमेंट हो जाएगा। अब मान लीजिए ये जो बॉक्स था ये आगे बढ़ गया, तो ये जब तक आगे बढ़ा तब तक यहाँ लाइट फिर पड़ेगी। अब ये नेक्स्ट वाला जब ये यहाँ पर आ जाएगा तो फिर से करंट ब्लॉक होगा, अब फिर करंट ब्लॉक होगा, फिर से यहाँ पर लाइट ब्लॉक हुआ, फिर से यहाँ पर जो है लाइट या प्रकाश ब्लॉक हुआ, तो एक जो काउंटिंग थी ये फिर वन से इंक्रीमेंट हो जाएगी, यानी कि अब टू हो जाएगी। तो इस तरह से हम ये जो सर्किट होता है, ये जो photo diode होता है, इसका काउंटर में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपने देखा कि इसे हम सामान्यतः दो प्रकार के सर्किट में, एक तो काउंटर में और एक अलार्म सर्किट में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी बातें आप लोग ध्यान रखिए, ठीक है। तो ये चार diode जो थे ये आपके सिलेबस में थे, है ना। फिर से एक बार मैं यहाँ पर आपको इनके सिंबल ज़रूर बना करके बता देता हूँ। देखिए वेरेक्टर diode में हमने देखा, सबसे पहले हमने एलईडी पढ़ा। एलईडी का सिंबल जो है वो बहुत आसान आसान है, इसमें से लाइट बाहर की ओर निकलती है, है ना, ठीक है। जो साधारण diode बनाते हैं और इसमें से लाइट बाहर की ओर निकलती है। वहीं हमने देखा कि जो photo diode है, photo diode में से लाइट जो है वह इसकी तरफ इंसिडेंट होती है, है ना। फिर हमने zener diode पढ़ा, तो zener diode में केवल एक जेड जो है वह बना दिया जाता है, ये zener diode का सिंबल हो गया। और फिर हमने देखा वेरेक के लिए, वेरिएबल रेजिस्टेंस के लिए, देखिए वेरिएबल रेजिस्टेंस के लिए आप या तो यहाँ पर जो वेरिएबल वेरेक के लिए यहाँ पर ऐसा मुड़ी हुई प्लेट बना सकते हैं, ठीक है, ये भी एक वेरेक का सिंबल होता है। या इस तरह से यदि आप ना बनाना चाहें तो आप इसे यहाँ पर देखिए ये कैपेसिटर हमने बनाया और इसके क्रॉस ये ऐसी यहाँ पर लाइन खींच देते हैं, तो ये भी वेरेक को दर्शाता है, वेरिएबल वेरेक्टर diode को दर्शाता है, वेरेक्टर, ठीक है। देखिए कल मैंने आपको जो वेरेक्टर था, वेरेक्टर का शायद मैंने आपको कल इसका उपयोग नहीं बता पाया था, है ना। तो इसका आप यूज़ देख लीजिए। इसका यूज़ हम लोग जनरली जो ट्यून्ड सर्किट होते हैं, जो ट्यून्ड सर्किट होते हैं, ट्यून्ड सर्किट में इसका प्रयोग किया जाता है। देखिए ट्यून्ड सर्किट जो है वह एफएम और रेडियो में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है, एफएम रेडियो में यूज़ किए जाते हैं। तो आप यदि ट्यून्ड सर्किट नहीं समझ पा रहे हैं तो आप इतना भी समझ, इतना याद रख सकते हैं कि जो वेरेक्टर है इसका यूज़ हम लोग एफएम एवं रेडियो में करते हैं, ठीक है। तो चलिए अब ये बातें सफिशिएंट हो चुकी हैं डायोड्स के बारे में। तो अब मैं आपको इसके आगे बताता हूँ कि हीट सिंक क्या होती है, है ना। हीट सिंक भी आपके सिलेबस में है, तो अब हम लोग हीट सिंक के बारे में पढ़ लेते हैं कि हीट सिंक क्या होती है, है ना। चलिए सबसे पहले मैं एक इमेज निकाल करके लाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, फिजिकली आप देख सके कि हीट सिंक क्या होता है, ठीक है। तो देखिए ये जो डिवाइस आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर ये जो डिवाइस आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं इसे हम लोग बोलते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं हीट सिंक, है ना। देखिए ये पूरी डिवाइस जो है यहाँ पर ये जो आपको ये जो डिवाइस इसमें लगी हुई नज़र आ रही है, है ना, ये जो डिवाइस आपको लगी हुई इसमें नज़र आ रही है, ये डिवाइस जो है, इस डिवाइस को हम लोग बोलते हैं, इस डिवाइस को, ये डिवाइस होती है आपकी थायरिस्टर, है ना, ये होती है थायरिस्टर। अब देखिए थायरिस्टर वगैरह या जो डायोड्स हैं ये जनरली बहुत ज़्यादा, जो थायरिस्टर है बहुत ज़्यादा एम्पियर पे काम करते हैं, ठीक है। ये पाँच एम्पियर से लेकर के पंद्रह एम्पियर करंट तक को भी हैंडल कर सकते हैं, है ना। तो ऐसी डिवाइसेस क्या होंगी, बहुत ज़्यादा गर्म होती है। जैसे जो ज़्यादा कैपेसिटी के डायोड्स होते हैं, ज़्यादा एम्पियर रेटिंग के डायोड्स होते हैं, ये diode क्या होंगे, गर्म होंगे, है ना। तो गर्म होने के कारण क्या होगा कि यदि हम इसका ठंडा करने का उपाय ना करें तो ये क्या होगा, गर्म होकर के जल जाएंगे। क्योंकि हमने देखा था कि इनका जंक्शन टेम्परेचर जो है, जंक्शन टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, है ना, 155 डिग्री से, 175 डिग्री सेंटीग्रेड का जंक्शन टेम्परेचर होता है, है ना। लेकिन क्या होता है कि इससे ज़्यादा जब ये वर्किंग में होते हैं तो इससे ज़्यादा टेम्परेचर भी उत्पन्न हो सकता है, है ना। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि ये जो थायरिस्टर है या डायोड्स हैं, इनको यूज़ करते समय इनके साथ में एक हीट सिंक लगा दी जाती है। ये जो आप एल्यूमिनियम की प्लेट से बनी हुई यहाँ पर जो सिंक देख रहे हैं, या जिस पर, जिस फाउंडेशन पर ये जो थायरिस्टर को यहाँ पर इस नट के द्वारा लगाया गया है, इसे हम बोलते हैं हीट सिंक, है ना। देखिए हीट सिंक जो है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, ये एल्यूमिनियम की बनाई जाती है, है ना। तो एल्यूमिनियम का क्यों बनाते हैं हम लोग, क्योंकि एल्यूमिनियम की जो थर्मल कंडक्टिविटी होती है के, है ना, उसमें कंडक्टिविटी या थर्मल कंडक्टिविटी इसकी अच्छी होती है, है ना। थर्मल कंडक्टिविटी, इसकी थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा होने के कारण ही हम इसे जो है एल्यूमिनियम का बनाते हैं। देखिए अब हम आप इसके बारे में कुछ चीज़ें जो है देख लीजिए, यहाँ पर बताता हूँ मैं आपको। देखिए इसमें जो हीट सिंक लगाने का हमारा उद्देश्य क्या होता है, हीट सिंक का उद्देश्य समझने के लिए आप लोग समझ सकते हैं। देखिए जो थर्मल, मान लीजिए जो थर्मल जो ऊष्मा है, है ना, किसी वस्तु के ठंडे होने का जो रेट होता है, है ना, किसी वस्तु के ठंडे होने की जो दर होती है, उसका फार्मूला क्या होता है, उसका फार्मूला होता है K theta two minus theta one into A, है ना। तो इस तरह से ये थीटा टू और थीटा वन क्या है, थीटा टू होता है जो जो गर्म वस्तु है उसका तापमान, है ना, और थीटा टू होता है जो ठंडी वस्तु है उसका तापमान, है ना। यानी कि ये जो दोनों में तापांतर जितना होगा उतनी ही जल्दी जो है जो है ऊष्मा ज़्यादा ट्रांसफ़र होगी, है ना। जितना ज़्यादा टेम्परेचर डिफरेंस होगा उतनी ज़्यादा ऊष्मा ट्रांसफ़र होगी। आपने देखा होगा कि जैसे मान लीजिए एकदम से कोई गरम गरम यदि हम लोग कोई गिलास वगैरह लाते हैं तो उसके सापेक्ष यदि आप दूसरी कोई उसमें यदि कोई पानी वगैरह डाल दें गरम गिलास में या गरम बर्तन में तो वह जल्दी गर्म हो जाता है, है ना। तो जो गर्मी होती है या ऊष्मा होती है वो उसका ट्रांसफ़र किस पे डिपेंड करता है, ऊष्मा जो टेम्परेचर डिफरेंस है यहाँ पर तापांतर पर डिपेंड करता है, ठीक है, इसे हम तापांतर कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद किस पर डिपेंड करता है ये एरिया, है ना, जो ठंड जो वस्तु जो गर्म वस्तु है उसका एरिया कितना है, है ना, उसका एरिया जितना ज़्यादा होगा उतनी जल्दी वह वस्तु ठंडी हो जाएगी। तो देखिए यहाँ हमने क्या किया है, जो आपको ये डिवाइस दिख रही होगी इसमें यदि जो हीट सिंक लगा दी तो हीट सिंक लगाने से क्या होगा, इसका जो एरिया है वह बढ़ गया, क्योंकि ये प्लेट देखिए प्लेट तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है इसकी तुलना में। अब इसमें दोनों तरफ चारों तरफ से जब हवा, हवा लगेगी, वायु इसमें टकराएगी, तो वो वायु क्या होगी, इसकी हीट को लेकर के और एनवायरनमेंट में उस हीट को ट्रांसफ़र कर देगी, है ना। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, ये एरिया बढ़ाने के लिए ही यहाँ ये जो एरिया है इस एरिया को बढ़ाने के लिए ही हम लोग इसमें हीट सिंक का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए आप लोग यहाँ पर आपको एक चीज़ और नज़र आ रही होगी, के। ये के क्या होता है, ये के होता है थर्मल कंडक्टिविटी, है ना, किसी भी मटेरियल की थर्मल कंडक्टिविटी, तो किसी भी मटेरियल की थर्मल कंडक्टिविटी कितनी ज़्यादा है उस पर भी उस मटेरियल के ठंडे होने की दर निर्भर करती है। यानी जिन मटेरियलों की थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा होगी वह जल्दी ठंडे हो जाएंगे। जनरली जो धातुएं होती हैं जैसे एल्यूमिनियम, तांबा, है ना, इत्यादि की थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा होती है, लेकिन चूँकि तांबा जो है वह महंगा होता है तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर एल्यूमिनियम की जो हीट सिंक होती हैं उसका प्रयोग करते हैं। ठीक है, यहाँ पर एल्यूमिनियम की हीट सिंक का प्रयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम की जो थर्मल कंडक्टिविटी है वह सेमीकंडक्टर मटेरियल की थर्मल कंडक्टिविटी से अच्छी होती है। ठीक है, तो ये कुछ बातें थी जो आप हीट सिंक के बारे में याद रख सकते हैं। ठीक है, हीट सिंक जो है वह अलग-अलग साइज़ के हिसाब से हम लोग अलग-अलग आकार के हिसाब से वर्गीकृत करते हैं, जैसे यू शेप्ड है ना, उसके बाद जैसे फ्लैट शीट भी होती हैं, तो ये अलग-अलग जो है इसके वर्गीकरण भी हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग केवल इतना ध्यान रखें कि हीट सिंक जो है एक वह युक्ति है जो किसी अर्धचालक युक्ति को जो है जलने से या ऊष्मा के कारण उसे जलने से बचाती है। ठीक है, तो इस तरह से आप साधारण भाषा में इसे याद रख सकते हैं। ठीक है, तो इसे बना, इसे किस मटेरियल से बनाया जाता है? इसे साधारणतः एल्यूमिनियम से बनाया जाता है। ठीक है, तो ये सारी बातें आप लोग ध्यान रखें। ठीक है, अब देखिए मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा रेक्टिफायर के बारे में और बता देता हूँ। रेक्टिफायर क्या होते हैं। देखिए जो रेक्टिफ, अब नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा रहेगा, अब हम लोग पढ़ेंगे रेक्टिफायर्स। रेक्टिफायर, ठीक है, कल हम लोग पढ़ेंगे अब रेक्टिफायर के बारे में डिटेल्स है, लेकिन आज थोड़ा सा आप यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि रेक्टिफायर क्या होता है। देखिए रेक्टिफायर जो होता है वह एसी को डीसी में बदलता है, है ना। जो घरेलू सॉकेट से जो आपको इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है उसका मान और उसकी दिशा, है ना, उसका मान और दिशा लगातार बदलते रहता है इस तरह से। तो इस तरह की करंट को हम लोग क्या बोलते हैं, एसी करंट, है ना। लेकिन जो आपके diode हैं या जैसे जो इलेक्ट्रॉनिक और भी सर्किट हैं, है ना, जैसे मान लीजिए आपका एम्पलीफायर बनाया आपने, एम्पलीफायर, तो ये सारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो हैं यह डीसी पे काम करती है, है ना। ये केवल एक ही दिशा में कंडक्शन कर सकती हैं, है ना। तो इस तरह की डिवाइसेस को जैसे कोई इलेक्ट्रॉनिक एम्पलीफायर है या ओसिलेटर है, है ना, तो इस तरह की डिवाइसेस को यदि आप डायरेक्ट एसी से जोड़ देंगे तो ये क्या होगा, ख़राब हो जाएंगे, है ना। तो इन्हें यदि आपको सफलतापूर्वक या सही तरह से ऑपरेट करना है तो इस एसी को हमें डीसी बनाना पड़ेगा। और डीसी बनाने का मतलब है कि इसे, जैसे मान लीजिए ये हमारी जीरो लाइन है, ये जीरो लाइन है, तो इसको हमें यहाँ पर डीसी बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये डीसी जो है, डीसी का डायग्राम आप लोग देखें कि इसका मान भी लगातार निश्चित है और इसकी डायरेक्शन भी निश्चित है, ठीक है। तो ये ऊपर वाला रेड कलर में जो आप डायग्राम दिख रहे हैं ये किसका है, डीसी का है, ठीक है। तो ये जो है रेक्टिफायर एसी को डीसी में बदलता है, है ना, ये बात आप लोग ध्यान रखिए। चलिए अब मैं बता देता हूँ आपको कि मेनली रेक्टिफायर कितने प्रकार के होते हैं। फिर कल मैं आपको इसका ब्लॉक डायग्राम बना करके भी बताऊंगा और फिर रेक्टिफायर में भी अलग-अलग प्रकार के जो रेक्टिफायर हैं उनका पूरा हम लोग सर्किट का अध्ययन करेंगे, उससे रिलेटेड जो विभिन्न टर्म्स वगैरह हैं उनके बारे में भी हम लोग जानेंगे। चलिए आज हम लोग रेक्टिफायर का वर्गीकरण कर लेते हैं। देखिए रेक्टिफायर को जैसे आपको वर्गीकरण करना है तो देखिए रेक्टिफायर जो होते हैं, रेक्टिफायर सामान्यतः दो ही प्रकार के होते हैं। रेक्टिफायर जो है वह दो ही प्रकार के होते हैं, एक होता है हाफ वेव रेक्टिफायर, है ना, और दूसरा होता है फुल वेव रेक्टिफायर, ठीक है। तो ये बातें आप लोग ध्यान रखें, दो प्रकार के हैं मेनली, हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर। अब जो फुल वेव रेक्टिफायर होता है, फुल वेव रेक्टिफायर में भी जो फुल वेव रेक्टिफायर है वह फिर इसमें और एक प्रकार होता है ब्रिज रेक्टिफायर। मैं बताऊंगा आपको कि फुल वेव रेक्टिफायर को आप ब्रिज रेक्टिफायर के रूप में किस तरह से बना सकते हैं, और जो साधारण फुल वेव रेक्टिफायर है और ब्रिज रेक्टिफायर है, इनमें दोनों में क्या अंतर है वह भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो ये आप एक तरह से समझ लीजिए कि ये हमारा कल का प्रोग्राम है कि रेक्टिफायर किस तरह के हैं और ये कौन-कौन से टाइप के रेक्टिफायर होते हैं। यह कल फुल डिटेल में मैं आपको बताऊंगा और आप लोग भरोसा रखिए रेक्टिफायर मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। और इसका प्रैक्टिकल भी अब मैं आपको स्टार्ट कराने वाला हूँ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वाचिंग। कल इसी समय पर नौ नाइन पी एम पर फिर से मुलाकात होगी। Good night.